Hello friends, welcome to wifistudy. दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का wifi study part one academy पर। Good evening my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद यही करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे और आपकी तैयारी जो है ये भी दोस्तों बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों हम चर्चा कर रहे थे आपके प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में और मैंने आपको अब तक प्रागैतिहासिक काल के बारे में जो है ये बताया है। और अभी हम चर्चा जो कर रहे थे, डिस्कस जो कर रहे थे, वो मेरे प्यारे दोस्तों बात कर रहे थे आपके प्रागे आपके जो प्राचीन भारत का इतिहास आता है उसकी जानकारी के स्रोत के बारे में। और इसी जानकारी के स्रोत के बारे में हमने बात की, आपके अभिलेखों की भी चर्चा की, अब हमारे यहाँ पर जो सिक्के मिले उनके भी बारे में हमने चर्चा की, जो आपके लेवल तक आपसे जो पूछा जा सकता है उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर चर्चा कर रहे थे। और अभी जो चर्चा चल रही थी हमारी, वो दोस्तों हम आपके साहित्यिक स्रोत के बारे में चर्चा कर रहे थे। धार्मिक साहित्य और धर्मेतर साहित्य, इन सब के बारे में हमें यहाँ पर चर्चा करनी है। तो आप लोग एक बार सेशन को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि सभी बच्चे जो आपके यहाँ पर पुलिस और पटवारी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं सभी बच्चों को इसका फ़ायदा हो सके। मेरे प्यारे दोस्तों, आपके लिए रेगुलर क्लास जो है दोस्तों अवेलेबल करवाई जाती है और आपको पता होता है कि जो कुछ भी मैं वीक में पढ़ाता हूँ, फ्राइडे को मैं आपका यहाँ पर लाइव टेस्ट भी लेता हूँ। सो अपने आप को जो टॉपिक मैंने आपको कवर करवाया उनका उनके लिए अपने आप को आपको प्रिपेयर भी रखना है। अपने आप को एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा, फिर हम स्टार्ट करते हैं इसके बारे में पढ़ना। प्राचीन भारत के इतिहास के जो आपके स्रोत आते हैं, साहित्यिक स्रोत की चर्चा हम यहाँ पर कर रहे थे और उसी संदर्भ में आज हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कुछ और अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथों के बारे में। और इसी श्रृंखला में दोस्तों आज हम महाकाव्यों के बारे में चर्चा यहाँ पर करने वाले हैं। जैसे महाकाव्य का मतलब दोस्तों, महाकाव्य में आप महाभारत, रामायण, पुराणों से संबंधित बात करेंगे। फिर हम बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य जो आते हैं उनके बारे में भी हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो my dear friends, ready हो आप लोग? बिल्कुल ठीक है। महाकाव्य की चर्चा हम यहाँ पर कर रहे हैं, प्रारंभ में आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। और महाकाव्य में सबसे पहले हम चर्चा यहाँ पर करने वाले हैं, बातचीत यहाँ पर करने वाले हैं महाभारत के बारे में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, महाभारत से रिलेटेड क्या क्या प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है उसकी बात मैं आपको यहाँ पर अब बताने जा रहा हूँ। जैसे बात अगर की जाएगी दोस्तों, महाभारत जो है इसकी रचना किसके द्वारा की गई, सबसे पहले तो ये बात आपको बेसिक सी बात है, जानकारी होनी चाहिए। तो आपको पता होगा कि महाभारत की रचना जो है ये दोस्तों आपके वेद व्यास जी के द्वारा की गई थी। किसने की थी? वेद वेद व्यास जी के द्वारा दोस्तों आपकी रचना की गई थी। इसी प्रकार दोस्तों आपके इसमें आपके महाभारत में कुल कितने पर्व हैं इसकी बात अगर आपसे पूछ ली जाए तो दोस्तों आप महाभारत में कुल 18 पर्व आते हैं। और इसमें बात हम करते हैं अगर दोस्तों आपके जो प्रारंभ में महाभारत जो था उसमें प्रारंभ में दोस्तों इसमें कितने श्लोक थे आपके अट्ठासी सौ आठ हज़ार आठ सौ श्लोक इसमें थे।
और तब इसका नाम जो था मेरे प्यारे दोस्तों, महाभारत का नाम क्या था? जय संहिता। तब नाम जो है ये दोस्तों आपका क्या था? जय संहिता। और फिर अगर हम बात करेंगे दोस्तों, बात की अगर चर्चा की जाएगी तो दोस्तों आपके चौबीस हजार श्लोक होने पर इसका नाम जो है ये दोस्तों क्या पड़ गया? चौबीस हजार श्लोक होने पर इसका नाम जो है ये दोस्तों आपके पड़ गया भारत। क्या नाम पड़ा? भारत। और मेरे प्यारे दोस्तों वर्तमान में अगर बात करते हैं तो आपके यहाँ पर एक लाख श्लोक जो हैं, गुप्त काल की अगर चर्चा की जाएगी, गुप्त काल में एक लाख श्लोक होने पर इसका नाम जो है महाभारत पड़ गया। एक लाख श्लोक होने पर नाम जो है ये दोस्तों इसका क्या पड़ गया? महाभारत। और महाभारत जो है इसी को दोस्तों आपके कहा जाता है सतसाहस्त्री। अगर हम चर्चा करेंगे आपके सतसाहस्त्री संहिता जो है ये दोस्तों इसको कहा जाता है एक लाख श्लोक होने के कारण। अब देखिएगा दोस्तों आपके यहाँ पर इसका सर्वप्रथम उल्लेख जो है ये महाभारत का कहाँ से अपने को मिलता है, इसके बारे में भी अपने को जानकारी होनी चाहिए। तो माय डियर फ्रेंड्स, बात अगर की जाएगी महाभारत का सर्वप्रथम उल्लेख जो है ये दोस्तों आपको मिलता है आश्वलायन गृह सूत्र में। आश्वलायन गृह सूत्र की अगर बात की जाएगी तो इसमें दोस्तों अपने को सबसे पहले उल्लेख जो है ये दोस्तों इसका प्राप्त होता है। किसका उल्लेख? महाभारत की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं। और महाभारत की अगर बात की जाए तो मैंने आपको ये बताया कि इसकी रचना जो है ये दोस्तों आपके यहाँ पर वेद व्यास जी के द्वारा की गई थी। और इसमें कुल मैंने आपको 18 पर्व बताए। और दोस्तों प्रारंभ में इसमें आपके अट्ठासी हज़ार श्लोक थे, तब इसका नाम जय संहिता था। चौबीस हज़ार श्लोक होने पर इसका नाम जो है दोस्तों आपके भारत पड़ा। गुप्त काल में एक लाख श्लोक होने पर नाम इसका महाभारत पड़ गया। और फिर सर्वप्रथम उल्लेख की बात मैंने आपको बताई, आश्वलायन गृह सूत्र की अगर बात की जाए तो इसमें दोस्तों महाभारत का सर्वप्रथम उल्लेख जो है दोस्तों आपका नाम मिलता है। अब देखिएगा बात हम आगे बढ़ाते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता होगा कि आपके यहाँ पर दोस्तों जो महाभारत है इसमें हमें जो आपके शक आते हैं, हूण आते हैं आदि जातियों का उल्लेख भी दोस्तों अपने को देखने को मिलता है। देखते हैं, बात करते हैं इसमें महाभारत में शक, कुषाण जातियों का उल्लेख जो है ये मेरे प्यारे दोस्तों अपने को यहाँ से प्राप्त होता है, अर्थात इनके बारे में उल्लेख जो है ये हमें प्राप्त होता है। इसी प्रकार दोस्तों आपके परिशिष्ट पर्व की अगर बात करेंगे, इसके महाभारत के इसके परिशिष्ट पर्व की अगर हम चर्चा करते हैं, परिशिष्ट पर्व, इसका परिशिष्ट पर्व जो है ये दोस्तों आपके हरिवंश नाम से जाना जाता है। इसका परिशिष्ट पर्व अगर हम बात करेंगे और इसी में दोस्तों आपके कृष्ण वंश की कथा का वर्णन जो है ये दोस्तों अपने को मिलता है। कृष्ण वंश की कथा का वर्णन जो है ये दोस्तों हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। इसको भी आप लोग अवश्य ध्यान में रखिएगा। तो ये सारी महत्वपूर्ण बातें मैंने आपको बताई महाभारत से रिलेटेड। इसकी रचना वेदव्यास जी के द्वारा की गई थी। इसमें कुल 18 पर्व मैंने आपको बताए। फिर मैंने आपको बताया प्रारंभ में इसके द्वारा दोस्तों आपके यहाँ पर इसमें अट्ठासी सौ श्लोक थे, तब इसका नाम जय संहिता था। और जय संहिता को रिलेटेड करके भी कई बार प्रश्न जो है दोस्तों आपसे सीधा सीधा पूछ लेता है। चौबीस हजार श्लोक होने पर इसका नाम जो है ये मेरे प्यारे दोस्तों आपके भारत पड़ा। गुप्त काल में एक लाख श्लोक होने पर इसका नाम जो है दोस्तों आपके महाभारत या फिर सतसाहस्त्री संहिता जो है ये भी दोस्तों इसको कहा जाता है। और महाभारत का सर्वप्रथम उल्लेख जो है ये दोस्तों आपके आश्वलायन गृह सूत्र में अपने को देखने को मिलता है। और इसमें सब कुषाण जातियों का उल्लेख जो है ये भी दोस्तों अपने को देखने को मिलता है। इसका परिशिष्ट पर्व जो है ये दोस्तों आपके हरिवंश के नाम से जाना जाता है और इसमें कृष्ण वंश की कथा का वर्णन जो है ये दोस्तों हमें देखने को मिलता है। तो ये वो सारी बातें हैं जो आपसे एग्जाम में, आपके एग्जाम में अगर बात की जाए, चाहे पुलिस की बात करें चाहे पटवारी की बात करें, उस लेवल तक आपसे इसी महाभारत से ये प्रश्न जो है दोस्तों पूछे जा सकते हैं। इनको आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बात अगर की जाए महाभारत के बाद में हम चर्चा यहाँ पर करेंगे रामायण के बारे में। किसके बारे में? रामायण के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। रामायण से रिलेटेड क्या-क्या बातें आपसे पूछी जा सकती हैं। वैसे तो आपको अभी रामायण देखने का, दोबारा देखने का मौका मिला होगा। लॉकडाउन जब से चला तब से दूरदर्शन जो अपना नेशनल चैनल है उसके ऊपर दोस्तों प्रसारण जो है ये रामायण का किया गया था। बिल्कुल आप लोगों ने अवश्य देखा होगा इसको। तो बात हम करेंगे रामायण के बारे में, जो इम्पोर्टेंट प्रश्न बन जो बन सकते हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा।
तो सबसे पहले तो बात अगर की जाएगी आपके रामायण की रचना किसके द्वारा की गई, ये तो आपको सभी को पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। महर्षि वाल्मीकि की अगर बात की जाएगी दोस्तों, आपके महर्षि वाल्मीकि के द्वारा रामायण की रचना जो है दोस्तों की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? महर्षि वाल्मीकि की बात अगर की जाएगी तो महर्षि वाल्मीकि के द्वारा दोस्तों इसकी रचना की गई। और इसमें कुल श्लोकों की अगर बात की जाएगी, आपके श्लोक जो हैं ये कितने आते हैं उसकी बात अगर हम करें तो मेरे प्यारे दोस्तों आपके रामायण में चौबीस हजार श्लोक जो हैं ये दोस्तों हैं, और इसीलिए इसको आपके चतुर्विंशति सहस्त्री संहिता जो है ये दोस्तों कहा जाता है। किसको कहते हैं? रामायण की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं, रचना महर्षि वाल्मीकि ने की। इसमें श्लोक की बात मैंने आपको बताई, आपके यहाँ पर कितने श्लोक हैं इसमें, ये दोस्तों मैंने आपको बताई चौबीस हजार श्लोक हैं, इसीलिए इसको चतुर्विंशति आपके शास्त्री जो है ये दोस्तों कहा जाता है। और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों आपके यहाँ पर इसकी रचना जो है ऐसा माना जाता है कि ईसा पूर्व पाँचवीं सदी में हुई, ऐसा इसका माना जाता है। अब हमें दोस्तों बात अगर की जाएगी आपके यहाँ पर इसमें रामायण की अगर हम चर्चा करते हैं, इसमें हिंदुओं, शक, यवनों व शकों का उल्लेख जो है ये दोस्तों अपने को देखने को मिलता है। किसमें मिलता है ये दोस्तों हम चर्चा कर रहे हैं हमारे यहाँ पर आपके रामायण के बारे में। इसी प्रकार दोस्तों बात अगर की जाएगी आपके यहाँ पर रामायण जो है ये दोस्तों इसमें कुल जो है ये आपके सात कांड आते हैं, कुल सात कांडों में विभाजित है आपके रामायण। कौन कौन से कांड आते हैं उनके बारे में हम चर्चा यहाँ पर करेंगे। जैसे एक आपका आता है मेरे प्यारे दोस्तों बाल कांड। नंबर दो पर अगर बात की जाएगी दोस्तों आपके अयोध्या कांड, अयोध्या कांड। नंबर तीन पर आता है दोस्तों आपके अरण्य कांड। इसी प्रकार दोस्तों आपके किष्किंधा कांड, किष्किंधा। एक आपका आता है दोस्तों सुंदर कांड, और लंका कांड और आपके उत्तरकांड। ये दोस्तों आपके रामायण जो है सात कांडों में विभाजित, बाल, अयोध्या, अरण्य, किष्किंधा, सुंदर, लंका और उत्तर। इनको आप याद रख सकते हो, रखना चाहो तो, नहीं तो आपसे ये केवल इतना पूछ सकता है कितने कांडों में विभाजित है। अब एक महत्वपूर्ण बात आती है दोस्तों, बात अगर हम यहाँ पर करेंगे आपका बाल कांड की अगर चर्चा की जाएगी, बाल कांड व उत्तरकांड जो हैं, उत्तरकांड के अधिकांश भागों की अगर हम चर्चा करते हैं, अधिकांश भाग बाद में जोड़े गए थे, बाद में जोड़े गए थे। तो ये वो सारी महत्वपूर्ण बातें हैं दोस्तों जिनके बारे में हमने रामायण के बारे में चर्चा की, जो रामायण से रिलेटेड जो बातें आपसे पूछ सकता है, जैसे महर्षि वाल्मीकि के द्वारा इसकी रचना की गई। कुल श्लोक मैंने आपको चौबीस हजार बताए। चतुर्विंशति शास्त्री जो है ये दोस्तों इसको कहा जाता है। हिंदू यवनों और शकों के संघर्ष का उल्लेख जो है दोस्तों अपने को इसमें देखने को मिलता है। कुल सात कांडों में विभाजित है और दोस्तों आपके यहाँ पर जो है बालकांड, अयोध्या, अरण्य, किष्किंधा, सुंदर, लंका और उत्तरकांड ये आपके आते हैं। और बालकांड और उत्तरकांड जो है उनके अधिकांश भाग जो है ऐसा माना जाता है कि इनको बाद में जोड़ा गया था। अब देखिएगा दोस्तों आगे हम चर्चा करते हैं आपके पुराणों का नाम भी आपने अवश्य ही सुना होगा, तो उनके बारे में भी हम यहाँ पर जान लेते हैं। बात अगर की जाएगी किसके बारे में हम चर्चा करेंगे, पुराणों से रिलेटेड, तो मैं लिख देता हूँ पुराण। और मेरे प्यारे दोस्तों आपको पता होगा कि पुराण के अर्थ की अगर हम बात करते हैं कि पुराण का शाब्दिक अर्थ जो है ये क्या होता है, तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों आपके आख्यान। क्या होता है आख्यान का मतलब यह है प्राचीन आख्यान, अर्थात प्राचीन शासकों की वंशावलियां जो हैं ये दोस्तों अपने को इसमें देखने को मिलती हैं। पुराणों में प्राचीन शासकों की वंशावलियां जो हैं ये दोस्तों हमें इनके बारे में जानकारी जो है ये दोस्तों मिलती है। प्राचीन शासकों की वंशावलियां मिलती हैं, किसमें मिलती हैं हम चर्चा कर रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों आपके पुराणों के बारे में। अब देखिएगा दोस्तों आपके यहाँ पर आपके पुराण जो हैं इसके रचयिता की बात करते हैं। रचयिता, इसकी रचना जो है ये दोस्तों किसके द्वारा की गई, तो आप ध्यान में रखेंगे लोमहर्ष का नाम आपने सुना होगा। लोमहर्ष व उनके पुत्र की अगर बात की जाएगी तो मेरे प्यारे दोस्तों उनके पुत्र का नाम आता है उग्रश्रवा।
लोमहर्ष व उग्र शर्वा जो है ये दोस्तों इसकी रचना आपके पुराणों की रचना जो है इनके द्वारा दोस्तों की गई थी। इसी प्रकार पुराणों की कुल संख्या की बात अगर की जाए तो आपको पता ही होगा आपके पुराणों की संख्या जो है ये कितनी आती है। तब आप कहेंगे सर ये तो बिल्कुल इजी प्रश्न आपने पूछा, अट्ठारह होती है पुराणों की संख्या। कितनी है? अट्ठारह। जबकि हम इनमें सबसे प्राचीन अगर बात करते हैं, आपके जो अट्ठारह पुराण आते हैं इनमें सबसे प्राचीन सबसे प्राचीन व आपके प्रामाणिक की बात अगर हम करेंगे, सबसे प्राचीन और प्रामाणिक जो है वो कौन सा पुराण है, तब आप कहेंगे सर मत्स्य पुराण की बात अगर की जाए तो मत्स्य पुराण जो है ये यहाँ सबसे प्राचीन पुराण है और दोस्तों आपका सबसे प्रामाणिक पुराण इसको माना जाता है। इसी प्रकार दोस्तों अगर हम बात करेंगे विष्णु पुराण जो आता है, इस विष्णु पुराण में दोस्तों भारत का उल्लेख अपने को देखने को मिलता है। विष्णु पुराण में भारत का उल्लेख जो है ये दोस्तों अपने को देखने को मिलता है। तो दोस्तों आपको पता होगा समुद्र के उत्तर में तथा हिमालय के दक्षिण में जो स्थित है वही भारत देश है और वहाँ की संतानें जो हैं वो भारतीय हैं। ऐसा उल्लेख जो है ये दोस्तों अपने को यहाँ पर देखने को मिलता है। किसमें देखने को मिलता है? मैंने आपको ये बताया कि पुराणों में अपने को देखने को मिलता है, तो इस बात को आप लोग अवश्य ध्यान में रख लीजिएगा। मैंने आपको ये बताया कि दोस्तों आपके यहाँ पर आ, सबसे प्राचीन पुराण जो है, सबसे प्रमाणिक पुराण जो है ये दोस्तों आपके कौन सा है? ये दोस्तों आपके मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन और प्रामाणिक। अब देखिएगा दोस्तों भारत का उल्लेख जो है ये दोस्तों विष्णु पुराण में मैंने आपको बताया, इसमें ये कहा गया है हिमालय के दक्षिण में वह हिंद महासागर के, या फिर समुद्र लिख सकते हैं हम, हिंद महासागर की बात यहाँ पर नहीं लिखेंगे क्योंकि इसमें उल्लेख जो है ये सागर का किया गया है। हिमालय के दक्षिण में वह समुद्र के समुद्र के उत्तर में जो स्थित है वह भारत देश है। ऐसा उल्लेख, ऐसा विवरण हमें किस पुराण में देखने को मिलता है? तब आप कहेंगे विष्णु पुराण की अगर बात की जाएगी तो दोस्तों विष्णु पुराण में अपने को इसका उल्लेख जो है दोस्तों देखने को मिलता है। तो एक बार फिर से मैं इसको रिपीट कर देता हूँ। आपके पुराण का शाब्दिक अर्थ होता है प्राचीन आख्यान, मतलब प्राचीन कथाओं के बारे में जानकारी या फिर प्राचीन शासकों के बारे में जानकारी। प्राचीन शासकों की वंशावलियां अपने को पुराणों में देखने को मिलती हैं। इसकी रचना, पुराणों की रचना जो है दोस्तों आपके लोमहर्ष और आपके उनके पुत्र उग्र श्रवा के द्वारा दोस्तों की गई थी। इनकी पुराणों की कुल संख्या जो है ये मैंने आपको बताई, कुल संख्या अठारह है। सबसे प्राचीन और प्रामाणिक पुराण जो है ये दोस्तों आपका मत्स्य पुराण है और विष्णु पुराण जो आता है उसमें भारत का उल्लेख जो है ये मेरे प्यारे दोस्तों हमें देखने को मिलता है। हिमालय के दक्षिण में और समुद्र के उत्तर में जो स्थित है वह भारत देश है, ऐसा उल्लेख अपने को इसी विष्णु पुराण में दोस्तों देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, अगर चर्चा की जाएगी मत्स्य पुराण की बात अगर हम करेंगे, मत्स्य तथा साथ में वायु पुराण और विष्णु पुराण की बात अगर की जाए, विष्णु पुराण, विष्णु पुराण में प्राचीन राजवंशों का उल्लेख जो है ये दोस्तों मिलता है। प्राचीन राजवंशों का उल्लेख मिलता है। कौन कौन से पुराण की बात हमने की है? मत्स्य, वायु और विष्णु पुराण की चर्चा हमने यहाँ पर की है। जैसे बात अगर हम करेंगे दोस्तों आपके विष्णु पुराण की बात अगर की जाएगी तो विष्णु पुराण में दोस्तों आ, किस राजवंश की जानकारी हमें प्राप्त होती है उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि विष्णु पुराण जो है, इस विष्णु पुराण में मेरे प्यारे मित्रों मौर्य वंश का उल्लेख अपने को देखने को मिलता है। कौन सा वंश? मौर्य वंश। इसी प्रकार दोस्तों आपके मत्स्य पुराण की अगर हम चर्चा करते हैं तो मत्स्य पुराण में मेरे प्यारे मित्रों शुंग वंश और सातवाहन वंश का नाम आपने सुना होगा। शुंग वंश व सातवाहन वंश का उल्लेख जो है ये दोस्तों देखने को मिलता है। इसी प्रकार वायु पुराण की बात अगर की जाएगी तो वायु पुराण में मेरे प्यारे दोस्तों गुप्त वंश का उल्लेख जो है ये दोस्तों अपने को देखने को मिलता है। ये सारी बातें जो हैं ये दोस्तों आप लोगों को ध्यान में रखनी है। यहाँ पर पुराणों से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण बातें आती हैं वो मेरे प्यारे दोस्तों मैंने आपको बताई हैं। तो आज हमने चर्चा की है महाभारत के बारे में, रामायण के बारे में और मेरे प्यारे मित्रों पुराणों के बारे में।
दोस्तों उम्मीद करूंगा कि जो भी जानकारी मेरे द्वारा यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से, बिल्कुल अच्छे तरीके से इसका कॉन्सेप्ट जो है ये दोस्तों आपका क्लियर हो रहा होगा। और बात अगर की जाएगी निरंतर रेगुलर क्लासेज जो हैं दोस्तों आपके यहाँ पर अवेलेबल करवाई जा रही हैं। एक और बड़ी अच्छी न्यूज़ दोस्तों आपके लिए वो क्या है, अगर मेरे प्यारे मित्रों आपके घर परिवार में कोई डिफेंस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहा है तो वो दोस्तों हमारे इस चैनल पर अर्थात wifistudy डिफेंस एग्जाम पर दोस्तों तैयारी कर सकता है। आज ही अगर आ, आपके यहाँ पर कोई तैयारी कर रहा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। wifistudy Live Tests हमारा एक नया चैनल है, इसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और सीबीएसई के लिए क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक दोस्तों कोर्स अवेलेबल हैं Unacademy लर्निंग ऐप पर, ये कोर्स भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। और इसके लिए मेरा रेफरल कोड जो है दोस्तों आपको पता ही होगा, P R A V W N Praveen eleven मेरा रेफरल कोड है, ये आप लोग Apply कर सकते हैं। अगर एसएससी, रेलवे या फिर किसी भी कैटेगरी की आप तैयारी कर रहे हैं Unacademy लर्निंग ऐप पर आप अगर तैयारी करना चाहते हैं तो, क्योंकि इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर जितने भी हैं वो दोस्तों Unacademy प्लेटफॉर्म पर आपको अवेलेबल रहेंगे जिस किसी भी आपके एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। इस पर जुड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। फिर आप अपना गोल या टारगेट जो है वो दोस्तों आप चूज़ कीजिएगा, जिस किसी की भी आप तैयारी कर रहे हैं वो जैसे ही चूज़ करेंगे आपके सामने ये सब्सक्रिप्शन, जैसे टेट कैटेगरी हमने सेलेक्ट किया, गेट सब्सक्रिप्शन आ जाएगा। सिक्स मंथ या ट्वेल्व मंथ एक अच्छे तरीके से आपकी तैयारी उसके, आपके लक्ष्य को हासिल करने के लिए तैयारी उसके। तो मैं तो यही कहना चाहूँगा छः महीने या बारह महीने तक का कोर्स जो है आप लोग ले सकते हैं। जैसे आप इसको कंटिन्यू करेंगे, एंटर रेफरल कोड पूछेगा, तब आप मेरा रेफरल कोड प्रवीण इलेवन Apply कर सकते हो। जैसे ही आप इसको Apply करोगे आपको फीस में टेन परसेंट का डिस्काउंट जो है दोस्तों प्राप्त हो जाएगा। और प्रवीण इलेवन रेफरल कोड आपको अवश्य ध्यान में रखना है। तो ये थी दोस्तों आज की महत्वपूर्ण क्लास। उम्मीद करूंगा कि सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। लाइक ज़रूर कर दीजिएगा इसको, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हो दोस्तों, आपने अभी तक इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा। हमारा निरंतर प्रयास इसी प्रकार जारी रहेगा। और कल का जो सेशन रहेगा दोस्तों आपको पता है टेस्ट होने वाला आपका, सो अपने आप को आप प्रिपेयर रखिएगा। बाकी की बात हम करेंगे अगले सेशन में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.